अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएँगे Cheesy Garlic Bread. ये बहुत ही सिंपल और tasty रेसिपी है और ये इतनी ज़्यादा इजी है कि इसे कोई भी ट्राई कर सकते हैं। ये बहुत ही जल्दी बन जाती है। देखिए, ये दिखने में कितनी ज़्यादा tasty और चीज़ी लग रही है। तो चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मेरी आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो garlic bread बनाने के लिए हम सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल में तीन चम्मच butter और पंद्रह से अठारह बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे। आधा चम्मच oregano डालेंगे। आप यहाँ पर इटालियन हर्ब्स भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें कुछ बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। जो कि हमने इसमें कोई मसाला नहीं डाला है तो हम इसमें आधा चम्मच red chilli flakes डालेंगे। अब इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। ये बहुत ही आसान तरीके से बन जाती है, आपको इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है। अभी जो हमने butter और लहसुन का स्प्रेड तैयार किया था, उसे दो ब्रेड्स पर इस तरीके से इवनली लगा देंगे। देखिए इस तरीके से। अब एक Bread slice पर हम mozzarella cheese को रखेंगे, जिससे कि इसका टेक्सचर और फ्लेवर अच्छा लगेगा। अब हम इसे कवर कर देंगे और इसके ऊपर भी वापस से स्प्रेड लगा देंगे इस तरीके से। अब हम इसे एक पैन पर रख देंगे। फ्लेम को मैंने मीडियम पर रखा है। अब मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे दो से तीन मिनट तक रखेंगे और साथ ही हम इसके ऊपर भी इस तरीके से स्प्रेड लगा देंगे। ऐसा करने से इनका बहुत ही अच्छा लुक आता है और टेस्ट में भी बढ़िया लगते हैं। एक से दो मिनट बाद अब हम इसको टर्न कर लेंगे और इसकी दूसरी साइड को भी दो से तीन मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएँगे ढक्कन ढककर। हमें इसके अंदर का चीज़ मेल्ट करना है तो दो से तीन मिनट तक हमें इसे पकाना है। तो देखिए अब ये हमारा रेडी है, दोनों साइड से बहुत ही अच्छा कलर आया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम बाकी के गार्लिक ब्रेड्स भी बना लेंगे। मैं इन्हें थोड़ा प्रेजेंटेबल बनाने के लिए स्टिक्स के फॉर्म में काट रही हूँ, आप इन्हें ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। तो आप इस tasty और क्विक garlic bread को ज़रूर ट्राई करिए और गर्मा गर्म सर्व करिए, ये सभी को बहुत पसंद आएगा। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.